Hello students, polytechnic Libre learning में आप सभी का स्वागत है। तो आज बच्चों हम बात करने जा रहे हैं IMED, जिसे हम कहते हैं industrial management and entrepreneurship development, या हिंदी में औद्योगिक प्रबंधन एवं उद्यमिता विकास के नाम से भी जानते हैं। तो उसका जो Chapter 5 है, सिलेबस के अनुसार हम बात करेंगे। तो Chapter 5 का जो टॉपिक है आप देख पा रहे हैं, लीडरशिप एंड मोटिवेशन। लीडरशिप को हिंदी में कहते हैं नेतृत्व और मोटिवेशन को कहते हैं अभिप्रेरण या अभिप्रेरणा, या शॉर्ट में हम उसको प्रेरणा भी कहते हैं। तो ये बच्चों एक तरह से हम कहें तो जो Chapter 5 है उसको हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। पहला है आपका लीडरशिप के बारे में और जो दूसरा पार्ट या भाग है वो है आपका मोटिवेशन के बारे में। तो आइए सिलेबस के अनुसार जो जो टॉपिक्स हमको दिए गए हैं हम एक एक करके शुरुआत से पढ़ लेते हैं। तो सबसे पहले हम बच्चों शुरुआत कर रहे हैं लीडरशिप से या नेतृत्व से। तो लीडरशिप को अगर हम सिंपल तरीके से समझें तो हम कह सकते हैं कि नेतृत्व से तात्पर्य लोगों को कार्य के लिए प्रेरित करने की कला से है। तो नेतृत्व बच्चों क्या है? नेतृत्व से तात्पर्य लोगों को कार्य करने के लिए प्रेरित करने की कला से है, जिससे किसी निश्चित उद्देश्य की प्राप्ति की जा सके। तो ये एक सिंपल सी परिभाषा हो गई। दूसरा हम कह सकते हैं कि नेतृत्व एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें एक निश्चित उद्देश्य को पूरा करने के लिए समूह की गतिविधियों को प्रभावित किया जाता है। तो ये बच्चों बिल्कुल माइंड में बैठा लीजिए कि नेतृत्व क्या है, एक तरीके की लोगों को प्रभावित करने की कला है और उन बच्चे, लोगों को प्रभावित करके एक निश्चित उद्देश्य को प्राप्त किया जा सकता है। तो एक निश्चित उद्देश्य की प्राप्ति के लिए जो समूह की गतिविधियों को या लोगों को प्रभावित करके उनकी गतिविधियों को प्रभावित करने की जो कला है वही हम कहते हैं उसको नेतृत्व। यानी नेतृत्व के द्वारा क्या होता है, लोगों को या फिर किसी समूह की गतिविधियों को प्रभावित करके एक निश्चित उद्देश्य की प्राप्ति की जा सकती है। इसको नेतृत्व को आप ऐसे समझ सकते हैं जैसे आज़ादी की लड़ाई थी, अंग्रेजों से जो है तो उनको भगाना था, देश को आज़ादी दिलानी थी, गुलामी से मुक्त करना था। तो जैसे गांधी जी ने जो किया तो उनके अंदर क्या था, नेतृत्व कौशल था। उन्होंने लोगों को इकट्ठा किया, पर उनको प्रभावित किया, उनको अपने भाषणों के द्वारा उनको बताया कि कैसे हमको ये अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ना है। सत्य, अहिंसा और असहयोग आंदोलन उन्होंने चलाए। तो वो उनका क्या है, नेतृत्व कौशल को जो प्रदर्शित करता है। तो उनका लक्ष्य क्या था, आज़ादी पाना, भारत को आज़ादी दिलाना। तो देखिए उनका कहीं ना कहीं क्या था, एक लक्ष्य था और उन्होंने क्या किया, एक ऐसी प्रक्रिया अपनाई जिससे लोगों को क्या कर सकें, वो प्रभावित कर सकें या उनको तैयार कर सकें उस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए। तो ये सिंपल सी चीज़ है, आप इसको माइंड में बनाकर समझ सकते हैं। और सरल भाषा में कहें तो समूह की गतिविधियों को प्रभावित करने की कला नेतृत्व कहलाती है। यदि समूह है, समूह से मतलब है व्यक्तियों का समूह, लोगों का समूह, तो उन लोगों के समूह की गतिविधियों को प्रभावित करने की जो कला है वही नेतृत्व कहलाती है।
दूसरे और सरल शब्दों में हम कह सकते हैं कि नेतृत्व किसी व्यक्ति का वह व्यवहारिक गुण है। नेतृत्व क्या है? किसी व्यक्ति का वो व्यवहारिक गुण है, और जो व्यक्ति होता है वो क्या कहलाता है? नेता या लीडर। तो जिसके द्वारा वह व्यक्तियों को प्रभावित और संगठित करता है तथा उनका मार्गदर्शन करते हुए कोई अभीष्ट उद्देश्य को पूरा करने में सफल हो जाता है। तो नेतृत्व क्या है? किसी व्यक्ति का वह गुण है, और ये जो व्यक्ति होता है जिसके अंदर ये नेतृत्व का गुण होता है उसको हम कहते हैं नेता या लीडर। तो नेतृत्व किसी व्यक्ति का वह एक व्यवहारिक गुण है जिसके द्वारा वह व्यक्तियों को प्रभावित व संगठित करता है तथा उनका मार्गदर्शन करते हुए कोई अभीष्ट उद्देश्य को पूरा करने में सफल हो जाता है। तो जैसे आज़ादी की लड़ाई में जो गांधी जी एक महान लीडर थे, ग्रेट लीडर के रूप में हम उनको जानते हैं, तो अभीष्ट उद्देश्य क्या था उनका? आज़ादी दिलाना, भारत को आज़ादी दिलाना या अंग्रेजों की गुलामी से मुक्ति दिलाना। तो उसके लिए उन्होंने क्या किया, उनके अंदर नेतृत्व क्षमता थी, नेतृत्व का गुण था, उनका व्यवहारिक गुण था। उन्होंने क्या किया, लोगों को, व्यक्तियों को संगठित किया और उनका मार्गदर्शन करते हुए इंडिया को आज़ादी दिलाने में क्या किया, सफलता प्राप्त की। तो ये बिल्कुल आप इस कॉन्सेप्ट को माइंड में रख के आराम से इस बात को लिख सकते हैं। अब बात आती है कि नेतृत्व की या लीडरशिप की आखिर आवश्यकता क्यों पड़ती है, यानी नीड ऑफ लीडरशिप क्या है। तो निम्नलिखित पांच कारणों से हम समझ सकते हैं कि जो नेतृत्व की पांच कारण नहीं है और भी ज़्यादा हैं, टोटल आठ कारण हमें और इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं। तो नेतृत्व की आवश्यकता का पता चलता है। मान नेतृत्व क्यों जरूरी है, मान लीजिए टीम से मतलब है एक समूह है, लोगों का, व्यक्तियों का समूह है जो किसी कार्य कर रहे हैं, ये इंडस्ट्री में किसी संगठन में हो सकते हैं, एक टीम बना दी गई, वो कार्य कर रही है उत्पादन से रिलेटेड या किसी भी चीज़ में उनको कोई कार्य सौंपा गया, तो उनमें टीम भावना को उत्पन्न करने के लिए नेतृत्व या लीडरशिप बहुत ज़रूरी है। दूसरा, उनको प्रेरित करने के लिए, यानी कि टीम के सदस्यों को कार्य के लिए प्रेरित करने के लिए नेतृत्व आवश्यक है। उनको प्रोत्साहित करने के लिए, जब कई बार समूह के सदस्य वह तो उत्साहित होने लगते हैं, उनका उत्साह चला जाता है, तो नेतृत्व की आवश्यकता पड़ती है, उनको प्रोत्साहित करता है कि नहीं उठो, आगे बढ़ो। चौथा, अनुशासन बनाए रखने के लिए, कई बार अनुशासन एक कहावत है ना कि अनुशासन ही देश को महान बनाता है, तो संगठन के लिए भी वही चीज़ है कि अनुशासन ही किसी संगठन को आगे ले जा सकता है, तो अनुशासन को बनाए रखने के लिए भी नेतृत्व की आवश्यकता है। अगला है पांचवा, समस्याओं का समाधान करने के लिए। ग्रुप में बहुत सारे सदस्य हैं, समूह में बहुत सारे लोग हैं, पचास सौ का एक समूह है या दस व्यक्तियों का एक समूह है, तो उनकी कुछ समस्याएं हो सकती हैं। तो समस्याओं का समाधान कौन करेगा? जो व्यक्ति नेतृत्व कर रहा है, तो लीडरशिप के द्वारा उनकी समस्याओं का समाधान किया जाएगा। मार्गदर्शन करने के लिए, उनको गाइड करने के लिए, कई बार व्यक्ति रास्ता भटक जाता है या व्यक्तियों का जो समूह होता है वो रास्ता भटक जाता है, तो नेतृत्व आगे आकर के उनको मार्गदर्शन करता है, उनको गाइड करता है।
और निश्चित उद्देश्य की प्राप्ति के लिए अगर हमें कोई निश्चित उद्देश्य हमारे सामने टारगेट है तो उसको प्राप्त करने के लिए नेतृत्व या लीडरशिप का होना बहुत जरूरी है। भीड़ चाहे जितनी हो, चाहे एक लाख की भीड़ हो, लेकिन अगर कोई नेतृत्व करना वाला, करने वाला नहीं है तो उस भीड़ का कोई औचित्य या मतलब नहीं है। कार्य करने हेतु जोश उत्पन्न करने के लिए लीडर क्या करता है, नेतृत्व का क्या गुण होता है, वो लोगों को जोश से भर देता है, उत्साह से भर देता है, ताकि वो अपने लक्ष्य प्राप्ति की ओर आगे की ओर बढ़ते चले जाएं। तो ये कुछ कारण हैं जिनसे हम समझ सकते हैं नेतृत्व की आवश्यकता को या नेतृत्व की नीड को, यानी नीड ऑफ लीडरशिप। टीम भावना उत्पन्न करने के लिए, सदस्यों को प्रेरित करने के लिए, प्रोत्साहित करने के लिए, टीम में अनुशासन बनाए रखने के लिए, समस्याओं का समाधान करने के लिए, उनका मार्गदर्शन करने के लिए, किसी निश्चित उद्देश्य की प्राप्ति के लिए और कार्य करने हेतु जोश उत्पन्न करने के लिए, ये वो ऐसे कारक हैं जिनसे पता चलता है लीडरशिप की आवश्यकता का कि लीडरशिप या नेतृत्व कितना आवश्यक है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अब मैंने आपसे बताया कि लीडर क्या होता है। भाई लीडरशिप को आपने पढ़ा कि लीडरशिप क्या है, व्यक्ति का गुण है जिसकी वजह से वो लोगों को संगठित करता है, उनको प्रभावित करता है और लक्ष्य प्राप्ति में क्या करता है, उसको लक्ष्य को प्राप्त करता है जो अभीष्ट लक्ष्य मन में बना रखा है। तो ये जो गुण जिस व्यक्ति के अंदर होते हैं वो कहलाता है लीडर या नेता। तो इसमें अच्छे नेता के गुण क्या होना चाहिए, या एक दूसरा कई बार परीक्षा में पूछ लिया जाता है, प्रभावशाली नेतृत्व प्राप्ति हेतु विचारणीय कारक कौन-कौन से हैं, यानी कौन-कौन से ऐसे कारक हैं जो प्रभावशाली नेतृत्व के लिए विचारणीय होते हैं, यानी factors to be considered for accomplishing effective leadership. तो ये चाहे अच्छे नेता के गुण पूछ लिए जाएं कि अच्छे नेता में कौन-कौन से गुण होना चाहिए, या फिर प्रभावशाली नेतृत्व के लिए कौन-कौन से विचारणीय कारक, बात वही है, यही शब्द वो है जो आपको माइंड में बिल्कुल बैठा लेना है और हमेशा याद रखना है। घूम फिर करके वही शब्द बार-बार आएंगे, चाहे वो लीडरशिप की आवश्यकता में आए हों, चाहे वो इस रूप में आए। तो आप खुद समझ सकते हैं कि लीडरशिप के लिए का एक तो शारीरिक स्वास्थ्य उत्तम होना चाहिए, फिजिकल हेल्थ अच्छी होना चाहिए। भाई जो व्यक्ति शारीरिक रूप से ही कमजोर हो वो ना तो भाषण दे पाएगा अच्छे से, ओजस्वी तरीके से, ना आगे टीम को लीड कर पाएगा। तो ये सब शारीरिक स्वास्थ्य भी उसका उत्तम होना चाहिए। मानसिक स्वास्थ्य भी उत्तम होना चाहिए, मानसिक रूप से डिस्टर्ब ना हो, किसी तरीके की कोई प्रॉब्लम ना हो। जो आदमी मानसिक रूप से ही डिस्टर्ब होगा वो कैसे दूसरों को रास्ता दिखा पाएगा पथ। तो शारीरिक स्वास्थ्य उत्तम हो, मानसिक स्वास्थ्य उत्तम होना चाहिए। बुद्धिमत्ता उसमें इंटेलिजेंस हाई होना चाहिए उसका अन्य सदस्यों के मुकाबले। आत्मविश्वास उसमें होना चाहिए, सेल्फ कॉन्फिडेंस। जब उसमें ही आत्मविश्वास की कमी हो, होगी तो वो दूसरे सदस्यों को कैसे जोश से भरेगा या उत्साह उनके अंदर पैदा करेगा। आशावादी दृष्टिकोण, पॉजिटिव अप्रोच होना चाहिए, ना कि नकारात्मक दृष्टिकोण। पॉजिटिव अप्रोच होगी तभी वो अपने टीम के सदस्यों को, हजारों लाखों लोगों को आगे बढ़ने के लिए प्रेरित कर सकता है। और एक आशावादी दृष्टिकोण होगा तभी वो कुछ पा सकते हैं और या फिर लक्ष्य को प्राप्त करने में सहायता कर सकते हैं। पहल इनिशिएटिव करने वाला, यानी पहल करने वाला हो, जो इनिशिएशन सबसे बड़ी बात होती है इनिशिएट करना, किसी चीज़ को पहल करना। हर कोई पहल नहीं करना चाहता है, ये बहुत बड़ा गुण है जो सिर्फ लीडर्स के अंदर होता है। या तो ये क्या है, पहल करने वाला होना चाहिए जो इनिशिएट कर सके। कोई रास्ता है तो चल के दिखे कि चलो मैं आगे चलता हूँ, आओ मेरे पीछे पीछे, तो नेता आगे चलता है, लोग उसको फॉलो करते हैं। संवाद कौशल होना बहुत ज़रूरी है, मतलब कम्युनिकेशन स्किल। अगर कम्युनिकेशन स्किल अच्छी नहीं होगी, उत्तम नहीं होगी, तो कैसे अपने विचारों को आप उन तक रख पाएंगे, सदस्यों तक, भीड़ तक, लोगों तक कैसे पहुंचाएंगे और कैसे उनको प्रभावित करेंगे। तो बहुत ही महत्वपूर्ण कारक है संवाद कौशल या कम्युनिकेशन स्किल उत्तम होनी चाहिए। ज्ञान होना चाहिए विषय का, जिस विषय की आप लड़ाई लड़ रहे हैं, जिस विषय लक्ष्य प्राप्ति के आगे बढ़ रहे हैं, उसका पर्याप्त आपको नॉलेज, ज्ञान हो। आपके अंदर सृजनात्मकता, क्रिएटिविटी होना चाहिए कि कैसे भीड़ को हमको नियंत्रित करना है, कैसे डिसिप्लिन या कौन-कौन से ऐसे नए तरीके अपनाना है, क्रिएटिव तरीके अपनाना है कि लक्ष्य प्राप्ति में सहायक सिद्ध हों। त्याग, त्याग की भावना, सेक्रीफाइस होना चाहिए। आपको पता है कि जो बड़े-बड़े लीडर्स हुए हैं, ग्रेट लीडर्स हुए हैं, उन्होंने बहुत त्याग किए हैं, उन्होंने परिवार तक छोड़ना पड़ा, उनको जेल भी जाना पड़ा, उनको बहुत सारी प्रताड़ित, प्रताड़ना भी झेलनी पड़ती है। तो त्याग या सेक्रीफाइस होना बहुत ज़रूरी है। दूसरा, मार्गदर्शक, कुशल मार्गदर्शक होना चाहिए, गाइड के रूप में जो रास्ता बता सके कि हाँ भाई इस रास्ते में आपको चलना है। टीम भावना होना बहुत ज़रूरी है। टीम भावना मतलब आपसी सदस्यों का एक दूसरे पर विश्वास कि हाँ भाई हम सब एक दूसरे के बराबर हैं और हम सभी के सहयोग से ही लक्ष्य की प्राप्ति हो सकती है, ऐसी भावना लेकर के आगे बढ़ना चाहिए। तो वो टीम भावना ये होना बहुत ज़रूरी है गुण। प्रशासकीय योग्यता होना, एडमिनिस्ट्रेटिव एबिलिटी होना चाहिए। कई बार प्रशासकीय योग्यता के बिना वो लीडर क्या है, लक्ष्य प्राप्ति में सफल नहीं हो पाते हैं यदि उनके अंदर प्रशासकीय योग्यता नहीं है। सामाजिक भावना होना चाहिए, सोशल फीलिंग, ताकि लोगों की दुख तकलीफों को वो समझ सकें। लोकतांत्रिक व्यवहार उनका होना चाहिए, डेमोक्रेटिक बिहेवियर। एक होता है तानाशाही व्यवहार, एक होता है लोकतांत्रिक व्यवहार। लोकतांत्रिक व्यवहार में क्या होता है, लोगों से पूछ पूछ करके उनके फीडबैक के आधार पर निर्णय लिए जाते हैं। तो इस तरीके का व्यवहार होना चाहिए। जहां जरूरत हो तो टीम के सदस्यों से, लोगों से पूछा जाए कि आप क्या चाहते हैं, आगे क्या उचित रहेगा। अगला है ईमानदार होना बहुत ज़रूरी है, ऑनेस्टी होना बहुत ज़रूरी है। निर्णय लेने की क्षमता यदि नहीं है तो एक लीडरशिप अच्छा नेतृत्व नहीं हो सकता है या ना कोई अच्छा लीडर बन सकता है। तो डिसीजन मेकिंग कैपेसिटी होना चाहिए, विश्वास, ट्रस्ट होना चाहिए अपने साथियों पर, जो फॉलोअर्स हैं, जिनको आप नियंत्रित कर रहे हैं, जिनका मार्गदर्शन कर रहे हैं, उन पर दूरदृष्टिता होना बहुत ज़रूरी है। यानी आगे का क्या हो सकता है, क्या आगे चल करके होगा, ये दूरदृष्टि होना व्यक्ति का बहुत ज़रूरी है अच्छे नेतृत्व के लिए। और स्वार्थ रहित होना चाहिए, बिना किसी स्वार्थ के नेता काम करते हैं तभी वो महान नेता बन पाते हैं। तो आप कितने भी उदाहरण देख लीजिए, आगे अभी हम बात भी करेंगे, तो ये 20 ऐसे शब्द हैं जो आपको माइंड में बिल्कुल बैठा लेना है, अपने माइंड में फिट कर लेना है और इन्हीं शब्दों को यूज, यूज करना है, चाहे आप कर रहे हो।
लीडरशिप के लिए, चाहे अच्छे नेता के गुण के लिए, चाहे प्रभावशाली नेतृत्व के लिए विचारणीय कारक सारे वही हैं। शारीरिक स्वास्थ्य, फिजिकल हेल्थ, मानसिक स्वास्थ्य, बुद्धिमत्ता, आत्मविश्वास, आशावादी दृष्टिकोण, पहल, संवाद कौशल, ज्ञान, सृजनात्मकता, त्याग, मार्गदर्शक कुशल होना चाहिए, टीम भावना, प्रशासकीय योग्यता, सामाजिक भावना, लोकतंत्रीय व्यवहार, ईमानदार निर्णय लेने की क्षमता, विश्वास, दूरदृष्टिता और स्वार्थ रहित होना। लीडर के कार्य क्या हैं, यानी फंक्शंस ऑफ लीडर। लीडर के कार्य क्या होते हैं? प्रमुख कार्य निम्नांकित। एक तो सदस्यों में टीम भावना उत्पन्न करना, दूसरा उनको प्रेरित करना, मोटिवेट करना। जो ऊपर जो आपने शब्द पढ़े सब घूम फिर करके वही मिलेंगे। एक अच्छे लीडर के क्या कार्य हैं? टीम में जो उनके समूह है उसकी टीम भावना उनके अंदर उत्पन्न करना, उनको मोटिवेट करना, प्रेरित करना आगे बढ़ने के लिए, उनका उनको सही रास्ता दिखाना, उनका मार्गदर्शन करना, उनका प्रो, उनको प्रोत्साहित करते रहना। जब जब वो हता हतोत्साहित हों, निराशा से भर जाएं तो उनको प्रोत्साहित करें, अनुशासन बनाए रखें टीम में और समस्याओं का समाधान करते रहें। भाई इतनी जब भीड़ होगी, लोग बहुत सारे होंगे तो तमाम तरह की समस्याएं आएंगी, उनका समाधान करना भी मेन कार्य है। निश्चित उद्देश्य को प्राप्त करना, यानी जो भी गोल है, लक्ष्य दिया गया है उसको प्राप्त करना है, और कार्य करने हेतु जोश उत्पन्न करना ये बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो ये आठ ऐसे फैक्टर्स हैं, आप और भी ज़्यादा लिख सकते हैं जो एक लीडर के या एक नेता के कार्य हो सकते हैं या होने ही चाहिए। तो लीडर के क्या क्या कार्य हो सकते हैं या फंक्शंस क्या क्या हैं? सदस्यों में टीम भावना उत्पन्न करना, उनको प्रेरित करना, उनका मार्गदर्शन करना, उनको प्रोत्साहित करना, अनुशासन बनाए रखना, समस्याओं का समाधान करना, निश्चित उद्देश्य को प्राप्त करना, जो लक्ष्य निर्धारित किया उसको प्राप्त करना, और कार्य करने हेतु उनमें जोश उत्पन्न करना टीम के सदस्यों में। अब लीडर तथा मैनेजर की कई बार तुलना बहुत ज़रूरी है। मैनेजर इंडस्ट्री में होते हैं, मैनेजर रखे जाते हैं। मान लीजिए प्रोडक्शन मैनेजर है तो उसका उसको एक लक्ष्य दिया रहता है कि मुझे प्रोडक्शन को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाना है, प्रॉफिट को अधिक से अधिक करना है, तो मैनेजर होते हैं। लीडर जो होते हैं उनका क्या, तो दोनों की हमको तुलना करना है। लीडर मतलब नेता, मैनेजर मतलब प्रबंधक, तो इनकी दोनों की तुलना करना है, यानी मैनेजर वर्सेस लीडर। तो हमने एक टेबल बनाई है, एक तरफ हमने रख दिया है लीडर नेता को, दूसरी तरफ प्रबंधक यानी मैनेजर को। तो आप खुद से समझ सकते हैं जो नेता होते हैं, जो लीडर होते हैं, उन नेताओं के प्रशंसक होते हैं, प्रशंसा करने वाले, वो उनके अंडर में काम करने वाले कर्मचारी नहीं होते हैं। और प्रबंधक के क्या होता है, उनके प्रबंधकों के कर्मचारी होते हैं जो उनके अंडर में कार्य करते हैं। नेताओं के पास पूरा करने के लिए मिशन होता है, बड़े मिशन होते हैं। जैसे मैंने बताया आपसे, गांधी जी के सामने क्या था इतना बड़ा मिशन कि इस देश को आज़ादी दिलाना है अंग्रेजों से, तो इतना बड़ा मिशन था। प्रबंधक जो होते हैं, मैनेजर, उनके पास कोई संगठन है तो उनको उनको टारगेट दिया गया है, उनको क्या है, उनके पास एक लक्ष्य है, उसको पूरा करना है। तो प्रबंधक का ध्यान किस पर रहता है? लक्ष्य पर, कि मुझे प्रॉफिट इस बार इतना करना है या मुझे प्रोडक्शन इस बार इतना करना है, तो उनके सामने क्या लक्ष्य है। जबकि नेताओं के पास क्या है, मिशन होता है और वो बहुत बड़ा होता है। नेता क्या होते हैं? अद्वितीय होते हैं, यूनिक होते हैं। आप किसी भी इतने सारे ग्रेट लीडर्स आप बात करते हैं, जैसे गांधी जी की बात करें, वो यूनिक हैं, उनके जैसा और कोई दूसरा नहीं बन सकता है। आप किसी और नेता की बात कर लीजिए, सुभाष चंद्र बोस की आप बात कर लीजिए, और भी कितने बड़े बड़े नेता हुए हैं, सरदार वल्लभ भाई पटेल की बात कर लीजिए, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की बात कर लीजिए, तो ये क्या है? यूनिक हैं, अद्वितीय हैं। ये दूसरे की नकल करके दूसरे के जैसा नहीं बने हैं, ये अपने इनके अंदर एक यूनिकनेस, एक अद्वितीय गुण है, तो जिसके लिए वो आज जाने जाते हैं। प्रबंधक क्या है? अपने प्रतिस्पर्धियों की नकल करते हैं। प्रबंधक जैसे एक कंपनी का प्रबंधक है तो दूसरे को देखते हैं कि अरे उसका टारगेट इतना आगे बढ़ गया, उसके अंदर ये गुण है, वो प्रबंधक बहुत अच्छा है, तो दूसरे से सीखते हैं कि नहीं वो ऐसा कर रहा है तो हमें भी अपनी कंपनी में ऐसा करना है। दूसरे से सीखना जरूरी भी है। तो ये जो प्रबंधक होते हैं अपने प्रतिस्पर्धियों की नकल करते हैं, उनको कॉपी करते हैं कि नहीं वो प्रबंधक बहुत अच्छा है। प्रबंधक को ये पढ़ाए जाते हैं इसके कि प्रबंधक को ऐसा होना चाहिए, वो प्रबंधक के हो सकता है कोई उनको स्टोरी भी बताई जाए। जबकि ये जो नेता बनने का लीडरशिप क्वालिटी होती है वो जन्मजात होती है। चौथा है, नेता यति यथास्थिति को चुनौती देते हैं। अगर कोई यथास्थिति है, उनको लगता है कि ये भाई गलत है, तो उसको चुनौती देते हैं, चैलेंज करते हैं कि नहीं ये गलत है, ये ऐसा नहीं, ऐसा होना चाहिए। प्रबंधक क्या करते हैं, मैनेजर का जो काम होता है यथास्थिति जो जैसा है उसको वैसे बनाए रखना, या उसको बनाए रखते हैं या फिर उसको बनाए रखने का प्रयास करते हैं। वो ज़्यादा डिस्टर्बेंस नहीं चाहते हैं, किसी तरीके की चुनौती लेना देना ये सब नहीं चाहते हैं मैनेजर जो होते हैं, प्रबंधक। तो ये अगला है, जो नेता होते हैं वो संबंध बनाने पे बिलीव करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा संबंध बनेंगे तभी फॉलोअर्स बढ़ेंगे, लोग एकत्रित होंगे। प्रबंधक क्या होता है, लक्ष्यों और उद्देश्यों पर ध्यान केंद्रित करते हैं। प्रबंधक के माइंड में क्या होता है, जो हमको लक्ष्य है, जो गोल निर्धारित है, जो हमारे ऑब्जेक्टिव्स हैं, जो हमारे इसके ऑर्गेनाइजेशन के, उन पर हमें ध्यान फोकस करना है, कैसे हमको आगे बढ़ना है, प्रोडक्शन रेट कैसे आगे बढ़ाएं, इस पर ध्यान ज़्यादा होता है मैनेजर का। छठा है, नेता क्या है, जोखिम उठाते हैं। उनको जोखिम होता है कि नेताओं को देखिए, बड़े बड़े जो लीडर्स हुए हैं उनको जेल भी जाना पड़ा, उनको लाठी भी खानी पड़ी, कितना उन्होंने जीवन में संघर्ष किया, तो उनको हर कदम पर जोखिम रहता है। प्रबंधक हमेशा जोखिम लेने से बचते हैं, वो किसी तरह के डिस्प्यूट में नहीं पड़ना चाहते हैं। डिस्प्यूट में अगर पड़ेंगे तो फिर क्या होगा, जो उनको लक्ष्य दिया गया है वो उसको पूरा करने में सफल नहीं हो पाएंगे। नेता क्या है, व्यक्तिगत रूप से सीखने और बढ़ने के इच्छुक होते हैं। नेता जो लीडर होते हैं वो व्यक्तिगत, उनके पर्सनल, क्योंकि उनको इतने लोगों को लीड करना है तो वो पर्सनल सीखने में और आगे बढ़ने में खुद इंटरेस्टेड रहते हैं, इच्छुक होते हैं। प्रबंधक क्या करते हैं, मौजूदा और सिद्ध कौशल में विश्वास, उनमें सुधार करते हैं कि कोई अगर स्किल है उसमें और कैसे इंप्रूवमेंट किया जाए जिससे कंपनी का भला हो, ऑर्गेनाइजेशन का भला हो, इस तरीके से उनके अंदर होता है। आठवां है, नेता खुद को नेता लोगों को खुद का बेहतर संस्करण बनाने के लिए प्रशिक्षित करते हैं। लोगों को क्या करते हैं, खुद का बेहतर संस्करण, मतलब लोगों चाहते हैं कि और अच्छा लोग बने उनको, और एक तरीके से ट्रेंड करते हैं। जबकि प्रबंधक क्या करते हैं, लोगों को कंपनी के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए निर्देशित करते हैं। वो प्रबंधक के अंदर जो एम्प्लॉय कार्यरत होते हैं, कर्मचारी, उनको प्रोत्साहित करते हैं कि आपको ये लक्ष्य प्राप्त करना है, इस बार कंपनी का लक्ष्य ये है, हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कमाना है, तभी हम सब लोगों का हित होगा, प्रमोशन मिलेगा, बोनस मिलेगा। तो वो कंपनी के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए निर्देशित करते हैं। नेता क्या करते हैं, लोगों को खुद का बेहतर संस्करण बनने के लिए प्रशिक्षित करते हैं। आप जो हैं आपको अपने में बेहतर बनना है, ये उनका मेन मकसद होता है। तो ये नेतृत्व होता है वो क्या है, गुणात्मक है, क्वालिटेटिव होता है। और प्रबंधन क्या होता है, मात्रात्मक होता है। इसी तरह से दसवां अगर बात करें तो नेतृत्व के परिणाम अमूर्त होते हैं, उनको आप देख नहीं सकते, मतलब उनको मेजरेबल नहीं होते हैं कि उनका ए, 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 कहते हैं ना कि उनको मापा नहीं जा सकता है। और जबकि प्रबंधन के परिणाम क्या होते हैं, मापने योग्य होते हैं, मेजरेबल होते हैं। मतलब टारगेट जैसे किसी मैनेजर के सामने तो वो कितना उसने पूरा कर लिया, हंड्रेड परसेंट अचीव कर लिया कि नाइन्टी परसेंट अचीव कर पाया। जबकि नेतृत्व के परिणाम क्या होते हैं, वो अमूर्त होते हैं। तो इस तरीके से ये दस पॉइंट हैं, दस पॉइंट के आधार पर हम एक दूसरे की तुलना कर सकते हैं और बिल्कुल सिंपल है, आसानी से समझ करके एक बार हम इनको लिख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं नेतृत्व के प्रकार की, यानी टाइप्स ऑफ लीडरशिप, यानी लीडरशिप कितने प्रकार की होती है, नेतृत्व कितने प्रकार का। सिंपल है, चार प्रकार के होते हैं, ज़्यादा हम बात नहीं करेंगे, नहीं इसमें तीन ही प्रकार दिए हुए हैं, एक दो और होते हैं लेकिन मेन मेन यही है, इनको आपको माइंड में बैठा लेना है। तो नेतृत्व के तीन प्रकारों की हम चर्चा आज कर रहे हैं। एक तो निरंकुश नेतृत्व यानी ऑटोक्रेटिक लीडरशिप, दूसरा लोकतंत्रीय नेतृत्व यानी डेमोक्रेटिक लीडरशिप, और तीसरा होता है स्वतंत्र बागडोर या हस्तक्षेप रहित नेतृत्व, इसको कहते हैं लेसी फेयर या फ्री रेंज लीडरशिप इसको बोलते हैं। ठीक है बच्चों, पहला अब आपको शब्द पर सिर्फ फोकस करना है, शब्द में ही सारा राज छुपा हुआ है। पहला निरंकुश नेतृत्व, दूसरा लोकतंत्रीय नेतृत्व, तीसरा स्वतंत्र बागडोर या हस्तक्षेप रहित नेतृत्व। पहला जो होता है निरंकुश नेतृत्व, कैसे ऑटोक्रेटिक। निरंकुश नाम से ही पता चल रहा है कि इसमें सभी निर्णय लीडर के द्वारा ही लिए जाते हैं। लीडर जो होता है वो सारे निर्णय लेता है, जनता से या उनके जो फॉलो उनसे कोई मतलब नहीं। और फिर जो वो निर्णय ले लेते हैं उनको कहते हैं कि इसका आपको पालन करना है, तो टीम के सदस्यों को उनका पालन करने के लिए कहा जाता है। इसको कहते हैं निरंकुश नेतृत्व या ऑटोक्रेटिक लीडरशिप। इसे तानाशाही रवैया भी कह सकते हैं या तानाशाही नेतृत्व भी कह सकते हैं। वो दूसरों की बात नहीं सुनना है कि ये भीड़ में कोई कुछ कह रहा है उससे कुछ फीडबैक ले मतलब नहीं है, जो कह दिया कि ये करना है भीड़ उसको फॉलो करती है लाखों की। तो ये निरंकुश नेतृत्व कहलाता है, ऑटोक्रेटिक लीडरशिप।
दूसरा होता है लोकतंत्रीय नेतृत्व। आप जानते हैं लोकतंत्र में हम रहते हैं, डेमोक्रेटिक लीडरशिप। इसमें क्या होता है, इसमें निर्णय टीम सदस्यों की राय और फीडबैक के आधार पर लिए जाते हैं। लोकतंत्र में क्या होता है, जो टीम होती है, जैसे टीम में कोई 20 मेंबर एक उदाहरण के लिए समझ लीजिए, तो सबसे फीडबैक लिया जाए कि बताइए भाई आपके हिसाब से क्या होना चाहिए, फीडबैक उनकी राय ली जाती है। निर्णय भले ही खुद लिया जाए लेकिन उनकी राय और फीडबैक जरूर लिया जाता है टीम सदस्यों का। तो सरल शब्दों में अगर हम कहें तो निर्णय लेने की जो प्रक्रिया होती है उसमें सभी को सम्मिलित किया जाता है, वो कहलाता है लोकतंत्रीय नेतृत्व या डेमोक्रेटिक लीडरशिप। एक होता है बड़ा महत्वपूर्ण स्वतंत्र बागडोर, नाम से ही पता चल रहा है, समझिएगा, हस्तक्षेप रहते ये लेजी फेयर कहते हैं इसको, या फिर फ्री रेन लीडरशिप। तो इसको लेजी फेयर का मतलब आप समझ लीजिए, लेजी फेयर का सिर्फ मतलब है उनको करने दो, लेट देम डू, उनको करने दो, यानी टीम के सदस्यों के विवेक पर छोड़ दिया जाता है कि जो आपको उचित लग रहा है आप अपने हिसाब से निर्णय लीजिए, अपने हिसाब से काम करिए। तो इसमें निर्णय लेने की शक्ति सदस्यों पर छोड़ दी जाती है। जैसे कोई किसी ऑर्गेनाइजेशन में 10 सदस्यों की टीम बनाई गई तो लीडर क्या करता है, उन सदस्यों पर छोड़ देता है कि आपको जो जो काम बांटे गए हैं आप बिल्कुल बिना किसी हस्तक्षेप के, हम आपको कोई हस्तक्षेप नहीं करेंगे, कोई हम आपको कुछ नहीं कहेंगे, आप अपने हिसाब से करिए। तो उनकी काबिलियत पर विश्वास करते हुए उन पर निर्णय लेने की क्षमता, तो उनको निर्णय लेने का जो स्वतंत्रता है वो दे दी जाती है। तो लेजी फेयर से तात्पर्य उनको करने दो, लेट देम डू, इसको कहते हैं स्वतंत्र बागडोर या हस्तक्षेप रहित। इसमें कोई हस्तक्षेप लीडर नहीं करता है। तो इसमें निर्णय लेने की शक्ति क्या होती है, वो सदस्यों पर छोड़ दी जाती है, तो उसको कहते हैं स्वतंत्र बागडोर या हस्तक्षेप रहित नेतृत्व, या लेजी फेयर या फ्री रेन लीडरशिप भी इसको बोला जाता है। तो तीनों उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे। तो इसमें आप देख रहे हैं कि इसमें टीम सदस्यों के कार्यों में किसी तरह का हस्तक्षेप नहीं किया जाता है, उनको स्वतंत्र रखा जाता है कि वो अपने निर्णय स्वयं ले सकें जिम्मेदारी के साथ। महान नेताओं की केस स्टडी भी है, तो आपने नाम सुने होंगे, बहुत ही ग्रेट लीडर्स हमारे इंडिया में हुए हैं। मैं बहुत शॉर्ट में नाम लिख रहा हूँ, लिस्ट बहुत लंबी है, आप खुद भी नाम सुने होंगे, बचपन से पढ़ते भी आ रहे हैं, तो आप एक बार केस स्टडी जरूर करिए। गांधी जी की केस स्टडी करिए, किस तरीके से वो एक ग्रेट लीडर थे, कितने बड़े संख्या में आप सोचिए अंग्रेजों का इतना बड़ा साम्राज्य था, उन्होंने असहयोग आंदोलन के द्वारा, अहिंसा आंदोलनों के द्वारा किस तरीके से लोगों को प्रभावित किया, उनके कितने अनुयायी थे, उनके जो भाषा शैली थी वो क्या थी, कैसे लोग उनके पीछे जहाँ जहाँ निकल चलते थे तो लाखों की भीड़ उनके पीछे लग जाती थी, और उन्होंने किस तरीके से इतने बड़े अंग्रेजों के साम्राज्य को झुका दिया, देश को आज़ादी दिलाई। सुभाष चंद्र बोस जी के बारे में आप जानते हैं, आपने सब पढ़ा है। तो ये सब महान लीडर हैं, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर, सरदार वल्लभ भाई पटेल, और भी ऐसे बहुत सारे ग्रेट लीडर्स हैं जो हुए हैं। अब मैं उनके बारे में डिस्कस, हमारा वीडियो लंबा चला जाएगा, तो सब ये ग्रेट लीडर्स, और भी लिस्ट लंबी है, मैं तो सिर्फ आपको एक उदाहरण के लिए कुछ नाम बता रहा हूं। आप सारे लिस्ट तैयार एक करके आप खुद उनके बारे में एक बार और अच्छे से जरूर अध्ययन करिए, और हमारे जो भी ग्रेट लीडर्स हैं हम उनके बारे में उनकी जीवनी जरूर हमको पढ़नी चाहिए, ये प्रत्येक स्टूडेंट का कर्तव्य है। तो ये जो पहला जो आपका पार्ट था वो खत्म हो रहा है यहाँ पर, और दूसरा पार्ट अब चैप्टर का शुरू होने जा रहा है जो कि है मोटिवेशन या इसको अभिप्रेरण या प्रेरणा, सिंपली सरल तरीके से हम प्रेरणा कहते हैं या फिर अभिप्रेरणा भी कह सकते हैं। तो मोटि-, मोटिवेशन जो शब्द है, इसकी उत्पत्ति मोटिव शब्द से हुई है। मोटिव मतलब होता है चाहत या इच्छा। मोटिव मतलब कोई इच्छा, डिजायर या कोई चाहत, मतलब कोई क्या चाहता है या कोई इस तरीके का उद्देश्य, तो ये मोटिव का अर्थ होता है, इससे बना है मोटिवेशन। तो इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि कोई भी ऐसी इच्छा या भावना जो किसी व्यक्ति को कार्य करने के लिए प्रेरित कर दे वो अभिप्रेरण कहलाती है। तो क्या है मोटिव मतलब चाहत या इच्छा। तो कोई भी ऐसी चाहत या इच्छा या भावना जो किसी व्यक्ति को कार्य करने के लिए प्रेरित करते वो अभिप्रेरण या अभिप्रेरणा कहलाती है। तो दूसरे हम शब्दों में और सरल शब्दों में कहें तो निश्चित उद्देश्य की प्राप्ति के लिए किसी व्यक्ति को प्रोत्साहित करने की क्रिया अभिप्रेरण कहलाती है। एक भाई हमको निश्चित उद्देश्य हमारे सामने है, ठीक है बच्चों, अब हमको व्यक्ति को हम प्रोत्साहित करें कि नहीं, किसी भी कारण से, कारण कुछ भी हो सकते हैं, वो आगे हम डिस्कस करेंगे कि किसी व्यक्ति को कितने तरीके से प्रेरणा दी जा सकती है, उनको अभिप्रेरित किया जा सकता है, वो एक अलग विषय है। तो निश्चित उद्देश्य की प्राप्ति के लिए किसी व्यक्ति को प्रोत्साहित करने की जो क्रिया है वो अभिप्रेरण कहलाती है। तो एक दूसरे शब्दों में और कहें तो अभिप्रेरणा क्या है, एक मन की अवस्था है ना भाई। कोई आदमी किसी को प्रेरित कर रहा है तो मन में कि वो हाँ सेटिस्फाइड हो जाए कि नहीं भाई अब मुझे ऐसा करना है। आप स्टूडेंट हैं, मैं आपको कई तरीके हो सकते हैं आपको प्रेरित करने के पढ़ाई के लिए। आप पढ़ाई, पढ़ाई में ध्यान लगाएं, पढ़ें, भटके नहीं अपने लक्ष्य से, या फिर परीक्षाओं के समय ज़्यादा जोड़ दें। तो मैं प्रेरित करने के मेरे पास कई तरीके हो सकते हैं, एक टीचर के पास कई तरीके हो सकते हैं। तो ये मन की अवस्था है जो किसी व्यक्ति को वांछित लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए प्रेरित करती है। तो जैसे मैं टीचर हूँ, आप स्टूडेंट हैं, तो मैं आपको किसी भी तरीके से, चाहे डरा धमका कर, कोई डर दिखा करके, चाहे एक भविष्य की एक अच्छा कि आपको अच्छी नौकरी मिलेगी, आप वहाँ नौकरी अगर अच्छे से पढ़ेंगे तो वो लक्ष्य क्या है, आगे अच्छे नंबरों से पास होना परीक्षा में, ये आपका लक्ष्य है। तो उस लक्ष्य को पाने के लिए मैं आपको प्रेरित करूं, मैं कहूं कि आपको लक्ष्य प्राप्त करना है, तो उसको आपके अंदर जोश भरूं, उत्साह भर दूं, तो वो क्या हो जाएगा, एक आपको मैंने प्रेरणा दी और आपने उस प्रेरणा को ग्रहण किया, यानी आप प्रेरित हुए। आप यदि परीक्षाओं में लग जाते हैं, पढ़ने लगते हैं, मन लगा करके पढ़ते हैं, तो अभिप्रेरणा एक मन की अवस्था है जो किसी व्यक्ति को वांछित लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए प्रेरित करती है। वांछित लक्ष्य मैंने बताया स्टूडेंट के लिए अभी वांछित लक्ष्य क्या है जो पढ़ रहे हैं, परीक्षा में अच्छे नंबरों से पास होना, टॉप करना, आगे चल के अच्छी नौकरी पाना, वो लक्ष्य है। तो उनको प्रेरित कर दिया आपने, उनकी इच्छाओं को जगा दिया, उनके जो, जो भी चाहत थी वो जगा दिया। प्रेरणा के प्रकार ये बहुत महत्वपूर्ण है। टाइप्स ऑफ मोटिवेशन, अब आप इसमें समझिएगा किस तरीके से होती हैं। बाहरी प्रेरणा, एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन, इस प्रकार की प्रेरणा बाहरी कारकों पर निर्भर करती है। जैसे कोई आपको इनाम का वो दे कि आपको इनाम मिलेगा, आप ऐसा करो, तो आप इनाम के उसमें प्रोत्साहित होते हो, उसको प्रेरणा लेते हो कि नहीं भाई ये इनाम मुझे, प्राइज़ मुझे जीतना है। जैसे गेम्स में मान लीजिए कोई गेम्स हो रहा है, उसमें लग रही कि इसमें दस हज़ार इनाम दिया जाएगा, तो आप उसमें और ज़्यादा प्रेरित होकर कि आप मुझे मेहनत करना है कड़ी, ये इनाम मुझे पाना है। बोनस कंपनीज में दिया जाता है, पैसे का इनाम दिया जाता है। सामाजिक मान्यता मतलब समाज में एक पहचान, कई लोग होते हैं ना कड़ी मेहनत करते हैं कि मुझे समाज में एक अपना स्थान बनाना है, मुझे लोग पहचाने, मुझे जाने, मुझे पढ़ करके अच्छा पद प्राप्त करना है, तो वो क्या है, समाज में पहचान बनाने के लिए, समाज और प्रशंसा के लिए, लोग प्रशंसा करें, देखो फलाने का लड़का कितना बढ़िया है, पढ़ने में कितना अच्छा है। या कर्मचारी की बात करें, किसी काम कर रहा है तो बॉस प्रशंसा कर रहा है कि ये कर्मचारी हमारा बहुत अच्छा है, तो उसने प्रेरित किया ये प्रशंसा पाने के लिए कि मैं अच्छा काम करूंगा तो मैं जो है तो लोग मेरी प्रशंसा करेंगे। चाहे मैं इंडस्ट्री में कोई नौकरी कर रहा हूं, कोई कर्मचारी हो या कोई स्टूडेंट हो या कोई भी व्यक्ति कहीं भी कार्य कर रहा है, तो प्रशंसा पाने के लिए, तो ये सब बाहरी फैक्टर्स हैं। इनाम का सोचकर, बोनस का सोचकर, सामाजिक मान्यता या समाज में पहचान बनाने को लेकर या प्रशंसा पाने के लिए, ये जो कारक होते हैं जो व्यक्ति को प्रेरित करते हैं कुछ अच्छा करने के लिए, अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ने के लिए, तो बाहरी प्रेरणा कहलाती है। दूसरा होती है आंतरिक प्रेरणा, इंट्रिंसिक मोटिवेशन। आंतरिक प्रेरणा मतलब जो आपके मन से खुद उभरती है, आपको बाहर से कोई प्रभावित नहीं कर रहा है, आपको स्वतः ही उसका वो लगता है, व्यक्तिगत संतुष्टि, आपको सेटिस्फैक्शन मिलता है काम करने से, आप लक्ष्य की तरफ बढ़ते हैं। जैसे पढ़ाई का कर रहे हैं, आपसे न टीचर्स कुछ कह रहे हैं ना घर वाले, कोई आपको चले, आपको अपने से लग रहा है कि नहीं मुझे अपनी संतुष्टि के लिए पढ़ना है, मैं एक स्टूडेंट या कोई कर्मचारी है, काम कर रहा है किसी ऑर्गेनाइजेशन में, तो उसको सेटिस्फैक्शन मिलता है कि नहीं ये काम मेरी ड्यूटी है, मुझे अपना अच्छे से करना है। उपलब्धि की भावना उसके अंदर मन में है कि मुझे एक अच्छी उपलब्धि पाना है, तो उसके अंदर से निकल करके आ रहा है कि नहीं ये उपलब्धि मुझे पाना है, अगर आगे मुझे प्रमोशन पाना है तो मुझे करना है, तो ये अंदर से स्वयं से वो प्रभावित होकर के स्वयं से प्रेरणा लेकर के आगे बढ़ रहा है, तो ये कहलाएगा आंतरिक प्रेरणा। तीसरा है बच्चों सकारात्मक प्रेरणा और चौथा होता है नकारात्मक प्रेरणा। सकारात्मक प्रेरणा क्या होता है? पॉजिटिव मोटिवेशन, इसको आप आसानी से समझ सकते हैं। सकारात्मक मतलब प्रशंसा, पुरस्कार, पैसा, पदोन्नति, इस तरीके की चीजें देकर के आपको प्रेरित किया जाए। जैसे आप स्टूडेंट हैं तो मैं आपको पढ़ने के लिए कहूं कि यदि आप बच्चों पढ़ोगे तो आपको नौकरी अच्छी मिलेगी और आप आगे बढ़ोगे जीवन में, आपको देखिए तुरंत नौकरी मिल जाएगी, परसेंटेज अच्छा होगा, सिलेक्शन तुरंत हो जाएगा, पढ़ोगे तो आप रिटर्न क्वालिफाई कर लोगे, जेई आप बन जाओगे, या दूसरी नौकरी जिस भी बहुत अच्छे पद पे पहुंचोगे तो पैसा मिलेगा, आपको सम्मान मिलेगा, घर वालों का नाम रोशन होगा। तो ये क्या सकारात्मक प्रेरणा है, मतलब कुछ भी व्यक्ति को ऐसा चीजें देना, प्रशंसा देना, उनको पुरस्कार देना, पदोन्नति का लाभ देना, कोई कर्मचारी है कि तुम्हें पदोन्नति कर देंगे, उसको पैसे का लाभ देना कि आपको जो हो तो सैलरी आपकी बढ़ा दी जाएगी, तो इस तरीके के जो होता है तो व्यक्ति को कड़ी मेहनत करने के लिए प्रेरित करता है, वो कहलाते हैं सकारात्मक प्रेरणा। मतलब ऐसे कारक जो व्यक्ति को आगे देकर एक तरीके से उसको आगे बढ़ने के लिए प्रेरित कर देना, कुछ ऐसा लाभ दे करके, पदोन्नति देकर, प्रशंसा या पुरस्कार देकर कि व्यक्ति कड़ी मेहनत के लिए तैयार हो जाए कि यार मैं अब कड़ी मेहनत करूंगा और मुझे ये प्रशंसा या पुरस्कार या पदोन्नति या जो पैसे का लाभ है वो मुझे पाना है। तो ये सब सकारात्मक प्रेरणा या पॉजिटिव मोटिवेशन कहलाते हैं। चौथा है आपका नकारात्मक प्रेरणा यानी निगेटिव मोटिवेशन। आसानी से समझा जा सकता है नकारात्मक मोटिवेशन का मतलब प्रेरणा प्रेरित तो कर रहे हैं लेकिन निगेटिव तरीके से। जैसे कोई स्टूडेंट है तो स्टूडेंट कई बार भाई पढ़ने लिखने मन है तो उनको डराया जाता है कि बर्बाद हो जाओगे, घूमोगे, नौकरी भी नहीं मिलेगी। क्या कर रहे हैं हम? मोटिवेट तो कर रहे हैं, स्टूडेंट हो सकता है प्रेरित होकर पढ़ने लगे डर के मारे कि अरे नहीं भैया पढ़ना है, या मैं डराऊं कि वाई भी लग जाएगी, फेल हो जाओगे, घूमोगे, घर वाले अलग जो हो तो मारेंगे। या घर वाले कई बार बच्चों के आपने सुना होगा कहते हैं कि फेल हो जाओगे इस बार तो यहीं जो हो तो इतनी मार पड़ेगी और घर से निकाल देंगे। ऐसे घर वाले डराते हैं ना कई बार किसी के कि फेल होकर के यहाँ घर मत आना या तुम्हें ऐसा कर देंगे। तो क्या कर रहे हैं, डरा करके, धमकी दे करके, एक पैरामीटर का इस्तेमाल करके उसको प्रेरित कर रहे हैं। तो कई लोग उससे प्रेरित होते हैं, कोई स्टूडेंट प्रेरित हो रहा है, कोई कर्मचारी है उसको डरा दिया कि तुमको नौकरी से निकाल दिया जाएगा अगर तुम्हारा परफॉर्मेंस ऐसे रहेगा, या तुमको पदोन्नति नहीं मिलेगी, तुमको इंक्रीमेंट नहीं देंगे, तो वो डर करके प्रेरित होगा। डरा ना, उसके अंदर भय पैदा हुआ, वो प्रेरित हुआ कि नहीं भैया अच्छे से काम करना है, नहीं तो मेरी तो प्राइवेट नौकरी है खतरे में पड़ जाएगी। तो ये जो डरा करके, धमका करके, ये पैरामीटर के रूप में इस्तेमाल करके जब व्यक्ति को प्रेरित किया जाता है तो वो नकारात्मक प्रेरणा होती है। तो स्टूडेंट के लिए टीचर धमकी देते हैं कि पढ़ोगे नहीं तो तुम बर्बाद हो जाओगे, नौकरी नहीं मिलेगी, प्राइवेट वाले नौकरी नहीं देंगे, वाई भी लग जाएगी, फेल हो जाओगे तो मार्कशीट खराब। तो ये क्या है, डरा धमका करके उनको हम क्या कर रहे हैं, प्रेरित कर रहे हैं, तो निगेटिव मोटिवेशन है। अब बात कर लेते हैं अभिप्रेरणा की विशेषताएं यानी कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मोटिवेशन। तो प्रेरणा का एक मनोवैज्ञानिक अवधारणा है, ये हमारे मन में यानी साइकोलॉजिकल कॉन्सेप्ट है। तो ये बात बिल्कुल आप मन में मान लीजिए, ये इसकी एक विशेषता है। प्रेरणा क्या होता है, पूरे व्यक्ति को प्रभावित करती है, उसके किसी हिस्से को नहीं। मतलब कहने का यह है कि प्रेरणा के द्वारा अगर व्यक्ति कोई प्रेरित हो गया तो वो पूरा का पूरा व्यक्ति अपने जो एफर्ट में लग जाता है, काम में लग जाता है और लक्ष्य प्राप्ति में अग्रसर हो जाता है। तो वो पूरे व्यक्ति को प्रभावित करती है। ये नहीं कि जैसे एक होता है ना इंस्पिरेशन, आपने दूसरे से इंस्पिरेशन ले लिया, वो एक अलग चीज़ है, आपके मानसिक सोच को वो परिवर्तित करेगा। लेकिन प्रेरणा क्या होता है, पूरे व्यक्ति को प्रभावित करती है, ना कि किसी उसके किसी हिस्से को। जो लक्ष्य जो लक्ष्य होते हैं वो प्रेरक होते हैं, गोल्स आर मोटिवेटर्स. ये हमेशा याद रखिए कि लक्ष्य जो होते हैं वो प्रेरणा का काम करते हैं, इनको आप एक दूसरे से अलग नहीं कर सकते। यदि आपके पास लक्ष्य ही नहीं होगे तो आपके पास प्रेरणा कैसे आएगी कि आपको उस लक्ष्य को हासिल करना है। और प्रेरणा क्या है, इतना जितना आसान लगता है उतना नहीं है, ये एक कॉम्प्लिकेटेड फिनोमिना है, एक जटिल घटना है। और ये अभिप्रेरणा क्या होती है, संतुष्टि होती है एक प्रेरणा जिसको इंस्पिरेशन मैं कह रहा हूँ, और हेर फेर से ये अलग होती है, किसी को मैनिपुलेट करना या किसी को सेटिस्फैक्शन देना, उससे ये थोड़ा सा अलग होती है। प्रेरणा में क्या होता है, व्यक्ति पूरी तरीके से क्या होता है, प्रभावित होकर के अपने उद्देश्य प्राप्ति में लग जाता है।
एक बहुत महत्वपूर्ण स्व प्रेरणा यानी सेल्फ मोटिवेशन। तो स्व प्रेरणा वह कारक है जो आपको कार्य करने के लिए प्रेरित करती है। स्व प्रेरणा मतलब स्वयं से प्रेरणा लेना, जो आपको ऐसी कोई भी कारक जो आपको कार्य करने के लिए प्रेरित करे, आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करे, अपने लक्ष्य को पाने के लिए प्रेरित करे, वो स्व प्रेरणा है, सेल्फ मोटिवेशन। कई बार दूसरा व्यक्ति हमको प्रभावित नहीं कर पाता है, या मान लीजिए सामने वाला व्यक्ति है ना तो हमको पॉजिटिव तरीके से प्रेरित कर रहा है ना निगेटिव तरीके से, कोई हमें कोई कुछ कह ही नहीं रहा है, तो हमको स्व प्रेरणा बहुत जरूरी है जीवन में आगे बढ़ने के लिए। तो वह कारक जो आपको कार्य करने के लिए आगे प्रेरित करता है या आगे बढ़ाता है, कोई भी ऐसे कारक, वो सब कहलाते हैं स्वप्रेरणा। स्वप्रेरणा का महत्व क्या है, इसको बड़ा बड़ा महत्वपूर्ण है। स्वप्रेरणा यानी सेल्फ मोटिवेशन का महत्व क्यों जरूरी है स्वप्रेरणा, इसको महत्व को जानना जरूरी है। जो स्वप्रेरणा होती है सेल्फ मोटिवेशन, वो जीवन की परेशानियों को कम करने में मदद करती है। मान लीजिए जीवन में भाई ऐसा कोई व्यक्ति नहीं जिसके जीवन में परेशानी तकलीफें ना आए, तो सेल्फ मोटिवेशन के द्वारा इंसान क्या हो सकता है, उन परेशानियों से बाहर निकल सकता है, वो परेशानियां उसकी कम हो सकती हैं। जीवन में एक नई दिशा मिलती है। कई बार आदमी जीवन में भटक जाता है, निराश हो जाता है, तो सेल्फ मोटिवेशन से उसको नई दिशा मिलती है, उसके अंदर उत्साह पैदा करता है। इंसान खुद को सेल्फ मोटिवेटेड होकर के अपने अंदर उत्साह पैदा करता है। सफल बनने के लिए दूसरों पर निर्भरता को कम करता है। आप सेल्फ मोटिवेटेड हैं तो आपको दूसरा मोटिवेट कर रहा है कि नहीं कर रहा है, दूसरा क्या कर रहा है, उससे आपको फर्क नहीं पड़ता। आप सेल्फ मोटिवेटेड, आप खुद सफल बनने के लिए आगे निकल पड़ेंगे, आपको दूसरों पर निर्भरता नहीं रहेगी। सेल्फ मोटिवेशन लक्ष्य प्राप्ति में मदद करता है। आपके अंदर यदि सेल्फ मोटिवेशन स्व प्रेरणा है तो आप अपने लक्ष्य की ओर आगे बढ़ते चले जाएंगे, चाहे आप स्टूडेंट हो चाहे कर्मचारी हो। तनाव कभी जीवन में हो जाता है, टेंशन, तो सेल्फ मोटिवेशन के द्वारा वो तनाव दूर हो जाता है, स्ट्रेस। कौशल विकास में यानी स्किल डेवलपमेंट में हेल्प करता है, यही स्व प्रेरणा से आपको स्किल एक्वायर करने में हेल्प मिलती है। और जीवन की चुनौतियों एवं अवसरों को स्वीकार करने में मदद करता है। ये जो सेल्फ मोटिवेशन होता है, स्व प्रेरणा, ये जीवन में जो भी चुनौतियां आपको मिलती हैं या अपॉर्चुनिटीज़ यानी अवसर मिलते हैं, उनको स्वीकार करने में मदद करता है। तो ये सेल्फ मोटिवेशन बहुत ज़रूरी है, प्रत्येक व्यक्ति के अंदर होना चाहिए, चाहे वो स्टूडेंट हो चाहे वो कोई कर्मचारी हो। अब बात कर लेते हैं स्व प्रेरणा को प्रभावित करने वाले कारक यानी फैक्टर्स अफेक्टिंग सेल्फ मोटिवेशन। यहाँ पर हम सेल्फ लिखना भूल गए, सेल्फ मोटिवेशन। तो स्व प्रेरणा को प्रभावित करने वाले कौन कौन, स्व प्रेरणा मतलब हमारे अंदर प्रेरणा कैसे आ सकती है। एक तो पैसे का लाभ हमको दिखाई दे, फाइनेंशियल बेनिफिट। भाई हमें, अगर मैं एक स्टूडेंट हूँ तो मुझे पता है कि मुझे अच्छी नौकरी पाना है, तो मुझे पैसा चाहिए तो अच्छी नौकरी करनी पड़ेगी या अच्छा बिजनेस करना पड़ेगा या कुछ ऐसा करना पड़ेगा, मतलब वित्तीय लाभ पैसे का मेरे माइंड में है तो मैं स्वयं को स्वप्रेरित कर रहा हूं, यानी सेल्फ मोटिवेटेड। तो ये वित्तीय लाभ कहते हैं, फाइनेंशियल बेनिफिट्स। कोई कर्मचारी है तो उसके वित्तीय लाभ का कि मुझे प्रमोशन पाना है तो मेरी पदोन्नति होगी तो मेरा पैसा बढ़ेगा, तो वित्तीय लाभ क्या करते हैं, स्वप्रेरणा यानी व्यक्ति को स्वप्रेरित करते हैं आगे बढ़ने के। एक तो नेतृत्व शैली, लीडरशिप स्टाइल। लीडरशिप स्टाइल व्यक्ति में स्वप्रेरणा पैदा करता है। स्वप्रेरणा के लीडरशिप स्टाइल का मतलब जो भी आपको लीड कर रहा है, आपका नेता है, वो आपको बताता है उसकी नेतृत्व शैली, वो किसी ना किसी तरीके से उसकी स्टाइल ऐसी होती है कि वो आपको स्वप्रेरित होने के लिए लगातार वो कहता रहता है। दूसरा, तीसरा होता है आपका पहचान एवं प्रशंसा, रिकॉग्निशन एंड एप्रिसिएशन। तो पहचान एवं प्रशंसा पाने के लिए भाई लोग मोटिवेटेड होते हैं, तो ये बहुत जरूरी है। पर्पस यानी उद्देश्य जब आपके सामने होगा तो मोटिवेशन मिलेगा कि इस उद्देश्य को मुझे प्राप्त करना है। सकारात्मक कार्यशैली यानी पॉजिटिव वर्क कल्चर, जैसे कंपनी में जहां लोग काम कर रहे हैं वहां पर अगर सकारात्मक कार्यशैली होती, वर्क कल्चर होता है पॉजिटिव, तो उससे प्रेरणा मिलती है और व्यक्ति आगे बढ़ता है। पेशेवर विकास के अवसर यानी प्रोफेशनल डेवलपमेंट अपॉर्चुनिटीज़ व्यक्ति को मिलती हैं, तो उनको पूरा करने के व्यक्ति स्वप्रेरित होते हैं। आज जॉब में आगे बढ़ने के अवसर जब मिलते हैं या आगे बढ़ने के लिए व्यक्ति क्या होता है, स्वप्रेरित होता है। ये लचीला कार्य समय सारणी, जैसे उसको यदि फ्लेक्सिबल वर्क टाइमिंग दिया जाए तो व्यक्ति क्या होता है, स्वप्रेरित होता है। गर्व करने के लिए कोई ऐसा काम जिससे गर्व हो, प्राइड की भावना आए, तो व्यक्ति क्या होता है, सेल्फ मोटिवेटेड होता है। खुला संवाद, ओपन कम्युनिकेशन जहां रहता है वहां क्या होता है, व्यक्ति को सेल्फ मोटिवेशन मिलता है। और जॉब सुरक्षा, जॉब सिक्योरिटी, जॉब को सिक्योर कर सिक्योर करने के लिए, जॉब की सुरक्षा के लिए व्यक्ति क्या होता है, सेल्फ मोटिवेटेड होता है। तो ये कुछ ऐसे कारक हैं जो स्व प्रेरणा को प्रभावित करते हैं। किसको प्रभावित करते हैं? स्व प्रेरणा को या सेल्फ मोटिवेशन को प्रभावित करने वाले ये कारक हैं। अब है अभिप्रेरण के सिद्धांत या विचारधाराएं। तो अभिप्रेरण मोटिवेशन के लिए बहुत सारे ऐसे विद्वान हुए, जैसे मास्लो हो गया, हर्ज़बर्ग हो गए, डगलस मैकग्रेगर, ये विद्वान कुछ ऐसे थे, और भी थे लेकिन सिलेबस में तीन दिए हैं। तो हम तीन विद्वानों की जो थ्योरी या सिद्धांत है या उनकी विचारधाराएं थी मोटिवेशन को लेकर के, हमको उसको पढ़ना है। तो सबसे पहले जो सिद्धांत है वो है मास्लो का सिद्धांत यानी मास्लो प्रिंसिपल। तो इस सिद्धांत के अनुसार इन्होंने बताया कि कोई व्यक्ति तभी प्रेरित होगा जब उसकी बेसिक जरूरतें पूरी होती जाएंगी। बेसिक जरूरतों में क्या क्या आते हैं, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने ये कहा कि स्टेप बाय स्टेप आदमी प्रेरित होता है। तो आदमी के पास वैसे बेसिक नीड है वो पूरी हो जाएंगी तो आदमी और प्रेरित होगा कि मैं और कुछ चाहूँ, फिर वो पूरी हो जाएंगी तो आदमी कहेगा और चाहूँ। तो एक पिरामिड जो होता है ना, जैसे त्रिभुज टाइप का बनता है, सबसे नीचे का बेस बड़ा फिर कम होता जाता है धीरे धीरे, उस तरीके का उन्होंने एक पिरामिड बना करके आवश्यकताओं या जरूरतों के बारे में बताया था कि इस हिसाब से देखिए आदमी एक पदानुक्रम में यानी एक हायरार्की बन जाती है, उसके अनुसार आदमी प्रेरित होता है। तो क्या होता है, इस सिद्धांत के अनुसार मास्लो ने क्या कहा था कि कोई व्यक्ति तभी प्रेरित होगा जब उसकी जरूरतें पूरी होती जाएंगी। तो मास्लो ने इस सिद्धांत को समझाने के लिए आवश्यकताओं या जरूरतों का एक पिरामिड बनाया था इस तरीके का। ये ये जैसे उन्होंने पहले एक नंबर पे ये बेसिक नीड, फिर दूसरा, फिर तीसरा, ये कौन सा है, अब ये कौन सी हायरार्की है ये मैं देखिए बताता हूँ। एक नंबर पे आधारभूत जरूरतें, आधारभूत जरूरतें मतलब बेसिक नीड आदमी क्या है, रोटी, कपड़ा, मकान, हवा इत्यादि। जब आदमी को ये मिल जाएगा तो फिर आदमी और मोटिवेटेड होकर कुछ और सोचेगा। सुरक्षा आवश्यकता है, उसको स्वास्थ्य सुरक्षा, भय से सुरक्षा दिया जाए तो फिर वो और फिर आगे जाएगा तो उसकी सामाजिक ज़रूरतें आएंगी। जैसे वो फिर कहेगा कि दोस्ती हो मेरी, सोशल नेटवर्किंग बने, मेरी फ्रेंड सर्किल बने, लोगों से मेरी दोस्ती हो, उठना बैठना हो, तो ये सामाजिक ज़रूरतें। तो क्या है, धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप इंसान मोटिवेटेड होता है और आगे बढ़ता है। तो ये इनका मास्लो का सिद्धांत था। फिर वो आगे बढ़ेगा जब ये, तो फिर कहेगा आत्मसम्मान की आवश्यकता, मतलब वो कहेगा समाज में मुझे सम्मान चाहिए, मुझे पहचान बनाना है, उसकी आकांक्षा। तो इस तरीके से वो आगे बढ़ता है। तो यानी वो जो ये जो स्टेप हैं या पदानुक्रम है जिनके हिसाब से आदमी मोटिवेटेड होकर आगे बढ़ता है, ये मास्लो ने अपने सिद्धांत में बताया। अब दूसरा है हर्जबर्ग का द्विकारक सिद्धांत। हर्जबर्ग विद्वान थे, उन्होंने आवश्यकताओं को क्या किया, दो व्यापक श्रेणियों में वर्गीकृत किया, यानी दो श्रेणियों में बांट दिया। उन्होंने बताया कि एक तो स्वच्छता कारक होते हैं, स्वच्छता कारक होते हैं जो व्यक्ति में असंतोष पैदा कर सकते हैं। जैसे कोई कर्मचारी ये काम कर रहा है तो वहाँ की कार्यकारी परिस्थितियां यदि खराब हैं तो व्यक्ति क्या होगा, मोटिवेशन उसको नहीं मिलेगा, व्यक्ति क्या होगा, उसके अंदर असंतोष पैदा होगा, डिससेटिस्फैक्शन। आपसी संबंध हैं, आपसी संबंध खराब हो सकते हैं, सुपरवाइजर की क्वालिटी यदि अच्छी नहीं है तो उससे भी व्यक्ति के अंदर असंतोष पैदा हो सकता है इत्यादि। तो उन्होंने एक कहा कि ये स्वच्छता कारक हैं जो व्यक्ति के अंदर असंतोष पैदा कर सकते हैं, क्या ऐसे कार्यकारी परिस्थितियां यानी वर्किंग कंडीशंस, आपसी संबंध यानी रिलेशनशिप्स, सुपरवाइजर की क्वालिटी इत्यादि। दूसरा उन्होंने कहा ये प्रेरक कारक होते हैं, ये संतोष पैदा करते हैं। जैसे किसी को अपनी पहचान बनाना है, उसको अपना आगे बढ़ना है, उपलब्धि उसको कुछ चाहिए, अपना व्यक्तिगत पर्सनल डेवलपमेंट करना है, व्यक्तिगत विकास, पैसा कमाना है इत्यादि। ये जो कारक होते हैं ये प्रेरक कारक होते हैं और संतोष देने वाले होते हैं। ये व्यक्ति को प्रेरित करते हैं आगे बढ़ने के लिए। जैसे पहचान बनाना अपनी है कि मुझे अपनी पहचान स्थापित करनी है, मुझे ये उपलब्धि को हासिल करना है, मुझे व्यक्तिगत विकास अपना पर्सनल डेवलपमेंट करना है, मुझे पैसा कमाना है, तो ये चीज़ें क्या है, ये प्रेरक कारक हैं। तो इन्होंने क्या किया, ये जो विद्वान थे इन्होंने जो पूरे की पूरी जो आवश्यकताओं थी उन्होंने दो भागों में बांट दिए, तो इनको दो ही कारक सिद्धांत कहा जाता है हर्जबर्ग का। पहला स्वच्छता कारक यानी हाइजीन फैक्टर्स असंतोष पैदा कर सकते हैं जो किसी भी व्यक्ति के अंदर, और दूसरे उन्होंने बताया प्रेरक कारक जो संतोष पैदा करने वाले, जो व्यक्ति जिनसे प्रेरणा लेकर के आगे बढ़ता है। तीसरा जो सिद्धांत था वो था डगलस मैकग्रेगर का, उसको कहते हैं डगलस मैकग्रेगर का एक्स तथा वाई सिद्धांत। एक्स का मतलब क्रॉस यानी मना, नो, वाई का मतलब यस, ये देखिए वाई लिख दिया, वस यस माने हाँ। तो उन्होंने ये कहा कि जो भी कर्मचारी होते हैं, ये जो भी व्यक्ति होते हैं, वो दो श्रेणी में होते हैं। एक तो एक्स कैटेगरी, जो मतलब क्या होते हैं, हमेशा मना करते हैं, उनका नो रहता है। और दूसरा होते हैं यस वाले, यानी हाँ वाले, जो मतलब पॉजिटिव विचारधारा के लोग हैं। तो उन्होंने क्या किया, डगलस मैकग्रेगर ने मानवीय पहलुओं को समझाने के लिए कर्मचारियों के दो पक्ष प्रस्तुत किए। उन्होंने कहा कि जो मानवीय पहलू है, जो ह्यूमन एस्पेक्ट है, उसको समझाने के लिए उन्होंने दो पक्ष बना दिए। उन्होंने कहा एक है नकारात्मक पक्ष, तो उन्होंने इस नकारात्मक पक्ष में कहा जिसे एक्स सिद्धांत के नाम से जाना जाता है। नकारात्मक पक्ष यानी निगेटिव एस्पेक्ट को उन्होंने एक्स सिद्धांत, एक्स सिद्धांत मतलब क्रॉस। दूसरा उन्होंने कहा कि ये सकारात्मक पक्ष है, तो उसको वाई सिद्धांत कहा, वाई मतलब यस, तो उन्होंने कहा ये वाई सिद्धांत है। तो एक्स सिद्धांत में उन्होंने कुछ कल्पनाएं की और माना कि ये कर्मचारी जो होते हैं निगेटिव नकारात्मक विचारधारा के, वो इस तरह के होते हैं, ये उनकी विशेषताएं होती हैं। सकारात्मक पक्ष को उन्होंने कि ये इस तरीके से कर्मचारी होते हैं। तो अब देख लेते हैं, एक तो एक्स पक्ष या एक्स सिद्धांत और दूसरा वाई सिद्धांत। एक्स सिद्धांत क्या है, नकारात्मक पक्ष है, और वाई सिद्धांत है वो सकारात्मक पक्ष है। तो एक्स सिद्धांत की मान्यताएं उन्होंने क्या मानी, उन्होंने ये माना कि सामान्यतः जो कर्मचारी है वो कार्य नहीं करना चाहते हैं तथा जहां तक संभव होता है कार्य से बचने का प्रयास करते हैं। तो उन्होंने ये क्या किया, एक्स में बताया ना कि निगेटिव विचारधारा है, इसमें उन्होंने ये माना कि जो कर्मचारी सामान्यतः होते हैं वो कार्य नहीं करना चाहते, तो बचने का प्रयास करते हैं कि मुझे ये काम ना करना पड़े, दूसरा व्यक्ति करे। इनमें आगे बढ़ने की कोई इच्छा नहीं होती, अरे वहाँ क्या करना है, हो जाएगा काम, जो होगा देखा जाएगा। तो ये कर्मचारियों के लिए भी है, लेकिन आप स्टूडेंट भी इसको अपने ऊपर लागू करके देख सकते हैं। यही जो एटीट्यूड होता है या यही जो ह्यूमन जो एस्पेक्ट है वो स्टूडेंट्स पर भी लागू किया जा सकता है, वही चीज़ें होती हैं। कोई होता है कि पढ़ना ही नहीं चाहता, उसकी इच्छा नहीं होती है, उसको ना आगे बढ़ना है ना पढ़ना है, मन ही नहीं करता, उसकी आगे बढ़ने की भी इच्छा नहीं कि चलो किसी तरह डिप्लोमा कर लूँ, पास हो जाऊँ, वहाँ जो होगा देखा जाएगा। जिम्मेदारियां पसंद नहीं होती। इस तरह के जो कर्मचारी होते हैं उन्हें जिम्मेदारियां नहीं लेना चाहते कि जिम्मेदारी पड़ जाएगी तो दिक्कत होगी, ऐसे घूमते रहो। ये परिवर्तन का विरोध करते हैं। अगर कोई परिवर्तन जैसे बदलाव लाया जाता है तो ये उसका विरोध करने लगते हैं कि अरे ये बदलाव क्यों लाया जा रहा है, ये गलत है, जो चल रहा था पहले से चलने दो। फिर इनका किसी भी कार्य के लिए इनको निर्देशित करना पड़ता है, इनको जबरदस्ती कहना पड़ता है कि चलो जाके करो ये, जब जबरदस्ती कराया जाता है तब ये करते हैं। तो ये जो सिद्धांत है ये निराशावादी दृष्टिकोण प्रस्तुत करता है तथा जो ऐसे कर्मचारियों से कार्य करवाने के लिए मैनेजर को कठोर कदम उठाने पड़ते हैं तथा लगातार इनकी मॉनिटरिंग करनी पड़ती है कि काम करोगे नहीं करोगे तो तुम्हारा प्रमोशन रोक देंगे, तुम्हें नौकरी से निकाल दिया जाएगा, तुम्हें दंड दिया जाएगा। तो इस तरीके से कई बार क्या होता है, मैनेजर को तानाशाही रवैया भी अपनाना पड़ता है। तो मैंने बताया ना कि ये जो सिद्धांत है ये निराशावादी दृष्टिकोण प्रस्तुत करता है। तो ऐसे कर्मचारियों से काम करवाना बहुत टेढ़ी खीर होता है और बहुत कड़े कदम भी कई बार उठाने पड़ते हैं और उनकी लगातार मॉनिटरिंग भी करनी पड़ती है। अब बात आते हैं यस यानी हाँ यानी पॉजिटिव जो विचारधारा जिसे वाई सिद्धांत कहते हैं। वाई सिद्धांत क्या कहता है? वो ये मानते हैं कि सामान्यतः कर्मचारी अपनी जॉब को रिलैक्स होकर आसानी से संपन्न करना चाहते हैं कि रिलैक्स होकर के हम अपना काम करते रहना है तथा इसके लिए भौतिक तथा मानसिक रूप से प्रयास करते हैं, यानी फिजिकली भी और मेंटली भी प्रयास करते हैं कि नहीं भैया जॉब अपनी करते रहो, हमें अपना काम करते रहना है। दूसरा, कर्मचारी स्व प्रेरणा से कार्य करना चाहते हैं, उन्हें डराने धमकाने की आवश्यकता नहीं होती है। इसमें ये विचारधारा माना कि जो सामान्यतः कर्मचारी होते हैं वो स्व प्रेरित रहते हैं, खुद से ही उनको लगता है कि नहीं भाई ये हमारा काम है, हमें उसको करना है। उनको डराने धमकाने की आवश्यकता नहीं कि डराए धमकाया जाए तभी वो काम करेंगे। तीसरा, जो ये कैटेगरी के लोग होते हैं, यदि कार्य में प्रोत्साहन तथा संतुष्टि मिलती है तो कर्मचारी संगठन के प्रति वफादार तथा प्रतिबद्ध रहते हैं। उन्होंने मतलब ये कहा कि जनरली जो कर्मचारी होते हैं वो प्रोत्साहन, कार्य में प्रोत्साहन तो यदि उनको संतुष्टि दी जाए, यदि उनको सेटिस्फैक्शन मिले और उनको इनकरेज किया जाए तो वो संगठन के प्रति यानी कंपनी जो है उसके प्रति वफादार रहेंगे और उनसे जुड़े भी रहते हैं, उनके प्रति प्रतिबद्ध भी रहते हैं। फिर चौथा, उन्होंने कहा कर्मचारियों के अंदर जिम्मेदारी का भाव होता है। क्या कहा? कर्मचारियों के अंदर स्वयं ही जिम्मेदारी का भाव होता है और वो उसे जिम्मेदारियों को स्वीकार भी करते हैं कि नहीं भैया ये हमारा काम है, हमें इसको करना है। उनके खुद के अंदर जिम्मेदारी का भाव होता है। पांचवा क्या है? कर्मचारियों में कौशल तथा क्षमताएं, कौशल मतलब है स्किल, क्षमताएं मतलब कैपेसिटी होती है, तथा उनकी क्षमताओं का पूर्ण उपयोग किया जाना चाहिए। उन्होंने कहा प्रत्येक कर्मचारी के अंदर कौशल भी है, क्षमता भी है, अब आप उनकी क्षमताओं का कैसे उपयोग कर पाते हैं ये निर्भर करता है। तो जो कर्मचारियों की क्रिएटिविटी तथा इनोवेटिव जो क्षमताओं का प्रयोग है वो संगठन की समस्याओं को सुलझाने के लिए जरूर करना चाहिए। उन्होंने ये माना कि प्रत्येक कर्मचारी के अंदर क्रिएटिविटी है या इनोवेशन है या इस तरीके की क्षमता है और अगर उनका सही तरीके से उपयोग किया जाए, उनको प्रोत्साहित करके, मोटिवेट करके, तो संगठन की या किसी कंपनी की बहुत सारी समस्याओं को सुलझाया जा सकता है। तो ये जो सिद्धांत है यह क्या करता है, आशावादी दृष्टिकोण प्रस्तुत करता है, अतः ज़्यादा लोकप्रिय है। तो ये बच्चों दो एस्पेक्ट सिंपल से थे, एक एक्स सिद्धांत, एक वाई सिद्धांत। एक्स मतलब निगेटिव विचारधारा, वाई मतलब पॉजिटिव विचारधारा। तो सिंपल से उसमें वही सारी चीज़ें हैं जो आप स्टूडेंट होकर के भी अपने ऊपर लागू कर सकते हैं और उसको आसानी से समझ सकते हैं। तो ये था बच्चों चैप्टर पाँच। चैप्टर पाँच पूरा मैंने करा दिया है। फिर भी आपको कहीं कोई दिक्कत हो तो आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके ज़रूर बता दें ताकि मैं उसको और आगे क्लियर कर सकूँ। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। शुभकामनाएं हैं मेरी आपको कि आपको, और उम्मीद भी है, मुझे पूर्ण विश्वास है कि आपको जो मैंने पढ़ा है आपको समझ में आया होगा, आप परीक्षाओं में भी लिखने में सक्षम होंगे और आगे ये जो मैनेजमेंट के कॉन्सेप्ट हैं ये आपके दैनिक जीवन में भी प्रयोग होते हैं, काम आते हैं। आपको ज़रूर सोच पढ़ना चाहिए गंभीरतापूर्वक। जब आप किसी कंपनी में काम करने जाएंगे तो वहाँ भी आपको यही सारे कॉन्सेप्ट काम आएंगे। तो थैंक यू वेरी मच. शुभकामनाओं सहित आज के इस वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ। आप सभी का दिन शुभ हो।